जेव्हा देशभरात कोविडचा कहर होता तेव्हा Ladakhमध्ये सुद्धा कठीण परिस्थिती होती. मग या कठीण परिस्थितीतून एका माणसानं मार्ग काढला, स्वतःहून काढला आणि तो माणूस सध्या माझ्या सोबत आहेत. माझ्या सोबत आहेत Ladakhचे मास्क मॅन. यांना Ladakhमध्ये मास्क मॅन म्हणून ओळखलं जातं. शहनवाज भाई सध्या आपल्यासोबत आहे. शहनवाज भाई, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे मिलके और आपको बतौर मास्क मैन बुलाया जाता है यहाँ पर, क्या खासियत है?
नमस्कार। अ, जब ज- ये कोविड जो है पूरे दुनिया में फैल गया, सेवनटीन्थ मैं थोड़ा सा मास्क नीचे कर सकूं?
जी, आप मास्क मैन हैं, आपने काफी सारे मास्क बांटे तो थोड़ा आपको बोलने में दिक्कत आ रही है.
थोड़ा सा, थोड़ा सा नहीं, बेसिकली क्लियर वॉइस नहीं आ रही।
जी.
अ, तो मैं अ, ये कहूँ कि सेवनटीन्थ मार्च को जो है ट्वेंटी ट्वेंटी में पीएम साहब ने ये अनाउंस कर दी कि ऑल ओवर India जो है हमारे जितने भी मेडिकल स्टाफ हैं, डॉक्टर्स हैं, उनके सराहना के लिए अ, ताली बजाएं या थाली बजाएं। तो उस टाइम पे एक इंट्यूशन आई कि शायद कुछ अ, गलत होने वाला है या गड़बड़ होने वाला है इसी कोविड को लेके। तो उसमें ये लगा कि क्योंकि उस टाइम पे यही सुना जा रहा था कि बाहर जैसे चाइना वगैरह में मास्क की कमी हो रही है, सैनिटाइज़र्स की कमी है। हमें आज तक ये आइडिया था कि मास्क सिर्फ और सिर्फ जो है उस टाइम पे ज़रूरत पड़ सकती है जिस टाइम पे ऑपरेशन थिएटर में हो डॉक्टर्स के लिए। तो उसी दिन जो है हमने एटीन्थ को दिल्ली अपने एक दोस्त को फ़ोन किया कि किसी तरीके से जो है मास्क का इंतज़ाम करो। तो उन्होंने जो है वहाँ से दिल्ली से परचेस करी एटीन्थ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी को सैनिटाइज़र और मास्क पाँच हज़ार पीसेस। तो वो जो है कार्गो करके नाइनटीन्थ को हमारे पास ले पहुँचा। फिर ट्वेंटियथ को मैंने Kargil लाया और ट्वेंटियथ को जिस दिन मेरे पास ये पहुँचा लॉकडाउन का अनाउंसमेंट हो गया, पूरे India में लॉकडाउन का अनाउंस हो गया।
अच्छा.
तो अब यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा शॉर्टेज थी, हमारे पास मास्क पहुँच गया था पाँच हज़ार पीसेस।
हम्म, हम्म.
तो हमने पहले जो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल Kargil के अंदर जो है जाके पता किया कि उनके पास मास्क वगैरह का क्या स्थिति है। तो वहाँ पता चला कि बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है, पेशेंट्स के पास मास्क नहीं है, डॉक्टर्स के पास मास्क नहीं है। तो हमने क्या कर दी कि उनके पास जो है उनका कोटा देना स्टार्ट करी। लेकिन कोटा देने पे क्या हो रहा था कि कहीं ना कहीं जो जिस बंदे के पास जो ऑन ड्यूटी रहता था उसके पास नहीं पहुंच पा रहा था। तो पर्टिकुलरली मेरे साथ मेरे कुछ दोस्त भी हैं, फयाज़ भाई, मुमताज़ भाई, फिर बशारत भाई वगैरह जो है मिल के हमने हर रोज़ एक रूटीन स्टार्ट करी कि सुबह निकलेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट करें। और जैसे अभी हम इस टाइम पे ये कोविड हॉस्पिटल है, कोविड हॉस्पिटल पे उस टाइम पे कुछ भी नहीं था। यहाँ का कोविड हॉस्पिटल सामने पॉलिटेक्निक कॉलेज है, पॉलिटेक्निक कॉलेज ये जो पेशेंट्स जो है हर रोज़ रोज़ ब रोज़ जो है बढ़ते बढ़ने लगा, कोविड डिटेक्ट होने लगा, तो कम से कम हम ये दे, देख रहे थे कि हर रोज़ का हर थाउजेंड प्लस मास्क ज़रूरत पड़ रही थी। और फिर उसके बाद पता चल रहा है कि कोई पीपीई किट भी होता है, पर्सनल प्रोटेक्शन
ये पहले मतलब पीपी क्या होता है ये आपको मालूम नहीं था?
पता ही नहीं था, हमने सुना भी नहीं था। तो वो हमारे यहाँ डीएम साहब ने एक मीटिंग बुलाई, तो मीटिंग में जो है मुझे भी बुलाया था। तो वहाँ पता चला, तो एक डॉक्टर ने कहा कि सर पीपीई किट की कमी है। तो मैंने फिर बाद में डॉक्टर से पूछा ये होता क्या है, तो उन्होंने कहा कि हमारे पर्सनल प्रोटेक्शन गियर इक्विपमेंट कह सकते हैं, वो चाहिए जो हमें भी प्रोटेक्ट करे, डॉक्टर्स की भी लाइफ है, वरना हम कैसे आगे काम कर पाएंगे। तो हमने उसके ऊपर काम स्टार्ट किया और किसी तरीके से जो एयरफोर्स के थ्रू, हमारे एक दोस्त एयरफोर्स में हैं, उनके थ्रू जो है दिल्ली से लेह मंगवाया, फिर कारगिल और लेह दोनों में जो है उसका डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट करी। इन द मीन अब प्रॉब्लम ये हो गई थी ऑल ओवर इंडिया जो है लॉकडाउन थी, तो हमारे पास मास्क बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। फिर हमने क्या किया, उसी फ्लाइट के थ्रू, एयरफोर्स के थ्रू जो है इस ये जो मटेरियल है, ये मटेरियल मंगवा लिए कम से कम पाँच सात सौ मीटर, क्योंकि रोल्स में आते कपड़ा मंगवा लिया जी, बिल्कुल कपड़ा कह सकते हैं।
मतलब सर्जिकल मास्क का कपड़ा मंगवाया आपने?
तो अब यहाँ पे ऐसा कुछ हमारे पास साधन भी नहीं था कि कैसे मैन्युफैक्चर किया जाए। तो हमारे एक पहचान के एक ये हैं जिनका पॉली बैग का जो है वो फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री को हमने मास्क मैन्युफैक्चरिंग के रूप में जो है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के रूप में जो है उसको कन्वर्ट कर दिया। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके जुलाई एंडिंग तक, बल्कि हम ये कह सकते हैं चार महीने कंटिन्यूस कोई ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड मास्क जो है हमने पूरे Ladakh टेरिटरी में, खासकर पर्टिकुलर कारगिल डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है दिए हैं। जितने भी हॉस्पिटल थे, जैसे आपका सांकू हॉस्पिटल है, द्रास हॉस्पिटल है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, फिर उसके बाद जो है आपका पैरा मिलिट्री फोर्सेस है, पुलिस पर्सनल्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ थे, सबों का हमारा एक ड्यूटी रहा कि हर रोज़ उन तक पहुंचना, जो ड्यूटी पे हैं, घर पे जो है उनको नहीं, जो ड्यूटी पे है उनको मास्क लगवाना। और इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमने सौ ऐसे जगह बनाए जहाँ पे आप जो है अपने आप को सैनिटाइज कर सके। जैसे ये गेट है कोविड हॉस्पिटल का, पुलिस पर्सनल के सामने वहाँ हमने सैनिटाइजिंग पॉइंट बना दी, यहाँ एंट्री होने से पहले सैनिटाइजिंग पॉइंट बना दी, वहाँ पॉलिटेक्निक कॉलेज है क्योंकि वो कोविड सेंटर था, पुलिस लाइन है, हॉस्पिटल्स हैं, कॉलेजेस हैं, डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है जहाँ पे क्राउड हो सकता था। तो एक अपनी तरफ से एक कोशिश ये रही कि तब पूरी तरीके से इसके बारे में हर किसी हर किसी के बस की भी बात नहीं थी और पहचान नहीं था कि भाई ये है क्या चीज़, कैसे होने वाला है। सिर्फ हम ये कि
जब जब देश में सब कहर चल रहा था कोविड का, तो बार बार ये बताया जा रहा था कि अपने हाथ सैनिटाइज करो और मास्क लगाओ, लेकिन मास्क लगाने के लिए क्या यहाँ के लोग तैयार थे?
बिल्कुल बिल्कुल
क्योंकि मास्क आप बोल रहे थे कि मास्क थे ही नहीं, दुकानों पर मिल नहीं रहे थे मेडिकल पे।
नहीं, मैं आपको सबसे बड़ी बात ये कहूँ, जो मास्क आज मैंने ये लगाया हुआ है ये पाँच रुपए का है सिर्फ।
तब मैंने दिल्ली कैपिटल से साढ़े सतारह रुपये का ये मास्क ख़रीदा है और जो सैनिटाइज़र 200 एमएल का अभी जो है नब्बे या पचानवे रुपये का मिलता है, साढ़े तीन सौ रुपये का परचेज़ किया है हमने। तो वो जो है उस टाइम पे मतलब सबों के दिमाग में एक ही चीज़ कि भाई अपने आप को सैनिटाइज करते रहो, हाथ को सैनिटाइज करो। मास्क लोगों को लगाने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन हमने कहीं ना कहीं वो को, ये कोशिश की कि ख़ासकर जो लोग हमारे लिए, जो लोग जैसे डॉक्टर्स हैं, पुलिस वाले हैं, मिलिट्रीज थे, जो हमारे लिए जो है हमारे प्रोटेक्शन के लिए सड़कों पे खड़े हैं, कम से कम उनको प्रोटेक्ट किया जाए, उन तक पहुंचाने।
तो क्या वहां से यहाँ लाने तक ट्रांसपोर्ट का भी खर्चा बढ़ा होगा? मतलब मास्क मिलते ही नहीं थे बिल्कुल Ladakh में कहीं पर भी?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल कहीं नहीं मिलता था। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट के पास नहीं थी, हमारा सप्लाई रहा हॉस्पिटल्स में, हमने दिया, जितने भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं।
इतनी किल्लत क्यों हो गई थी? मतलब मास्क थे ही नहीं, ऐसा क्यों हो गया था?
ऐसा ये था कि पहले जो है लोगों को मास्क आम लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ती थी, वो हॉस्पिटल में जो डॉक्टर्स हैं उनको ज़रूरत पड़ता था या किसी पेशेंट को एडवाइस किया जाता था कि आप लगाएं, उसके अकॉर्डिंगली जो है जो आपके केमिस्ट वगैरह है या हॉस्पिटल में वो उस, उसके अकॉर्डिंगली स्टॉक रखते थे। लेकिन सडनली ये कहा गया कि हर किसी को मास्क लगाना है, तो वो शॉर्टेज हो गई और मास्क मिलना बंद हो गया।
अच्छा,
तो जो फिर उसकी वजह से जो है दो नंबरी बाज़ार भी स्टार्ट हो गए, तो हमारे यहाँ तो मिल ही नहीं रही थी, तो हमने तो बाहर से परचेज़ करी। फिर वो उसका एक साधान ये निकला कि नहीं जी हम यहाँ ही मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। तो तीन महीने जो है हमने खुद, मैं खुद बैठा, क्योंकि लॉकडाउन थी, पर्सनली जो है हम मैन्युफैक्चरिंग पे रहे। मैन्युफैक्चरिंग पे रहने के बाद जो है हर रोज़ का डिस्ट्रीब्यूशन एक बजे के बाद हमने शाम के पाँच बजे तक, चार बजे तक जो है मैन्युफैक्चरिंग करना, नेक्स्ट सुबह जो है नौ बजे घर से निकलना और डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट।
कैसे मैन्युफैक्चरिंग करते थे? मतलब खुद सिए आपने?
उस मशीन में क्या होता है कि इसमें जो सील होता है, धागे वाला होता नहीं है, ये जो मटेरियल है इसको जब पंच किया जाता है ये चिपक जाता है।
जी।
तो उस मशीन में वो फैसिलिटी थी क्योंकि पॉली बैग का वो था। हमने साइजिंग करी, अपने हिसाब से डिज़ाइन करी, लेकिन उसमें हम ये नहीं लगा पाए। हाँ बेशक हमने थ्रेड लगा के बांधने वाला सिस्टम किया बैक साइड पे जी, तो उसके अकॉर्डिंगली लोगों को दी, लेकिन कहीं ना कहीं फ़ायदा पहुँच गया, ये ज़रूर कह सकते हैं।
जी।
जी हाँ।
जी, इसी की वजह से आपको Ladakh में मास्क मॅन करके बुलाया जाता है. तर हे आहे Ladakhचे मास्क मॅन, ज्यांनी Kargilला, संपूर्ण Kargilला मास्क दिले. मास्क असणं ही गोष्ट आता आपल्याकडे खूपच सामान्य झाली आहे. कोविडचा कहर जसा जसा कमी झाला, पेशंट जसे कमी झाले तसे तसे मास्क लावणंही लोकांनी सोडून दिलं. आपल्याकडे तर कारवाई करावी लागते की लोक मास्क लावत नाही याकरता. मात्र एका मास्कसाठी जेव्हा Ladakh तरसत होतं तेव्हा शहनवाज सारखे मास्क मॅन उभे राहिले. त्यांनी केवळ बाहेरूनच मास्क मागवले नाहीत, इम्पोर्ट केले नाहीत, तर स्वतः या ठिकाणी कोणताही अनुभव नसताना मास्क तयार करून ते लोकांपर्यंत पोहोचवले सुद्धा. कॅमेरामन अरविंद वारगे, समनशी पाठक, ABP Majha, Kargil.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.